क्या आप अपने iPhone के स्क्रीन को मिरर करना चाहते हैं अपने Mac में? अगर हाँ तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं AbhiTechy। और आज मैं आपको दो तरीके बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप अपने iPhone की स्क्रीन को मिरर कर सकते हैं अपने Mac में। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इन केस अगर एक मेथड आपका काम न करे तो दूसरा मेथड आपके पास जरूर होगा जिसकी मदद से आप अपने iPhone की स्क्रीन को मिरर कर सकते हैं। तो बिना देरी किए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। हमारा जो पहला मेथड है अपने iPhone की स्क्रीन को मिरर करने के लिए Mac में, उसके लिए हमें दोनों ही डिवाइस को कनेक्ट करना होगा सेम वाईफाई से। जब आप अपने दोनों डिवाइस को सेम वाईफाई से कनेक्ट कर लेंगे, उसके बाद आपको यहाँ मिरर वाले ऑप्शन पे चले जाना है। स्क्रीन मिररिंग का जो ऑप्शन है इसको सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ ऑप्शंस दिखेंगे अपने डिवाइस का, फिर आपको वो डिवाइस यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। आप जैसे ही सिलेक्ट करेंगे आप पाएंगे कि जो आपका iPhone का स्क्रीन है वो मिरर हो रहा है आपके Mac में। अब आप देख सकते हैं कि ये कितना स्मूथली वर्क कर रहा है। इन केस अगर आपका ये थोड़ा बहुत लैग कर रहा है तो हो सकता है कि आपका इंटरनेट कनेक्शन स्लो हो, जिसके कारण कि ये लैग करेगा। आप यहाँ से कोई भी चीजें मिरर कर सकते हैं अपने Mac में। आप चाहे तो लैंडस्केप मोड में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और साथ ही साथ आप कोई कंटेंट भी यहाँ से प्ले कर सकते हैं। तो ये था पहला मेथड जिसकी मदद से आप अपने iPhone की स्क्रीन को मिरर कर सकते हैं। लेकिन अगर इनकेस अगर आपका ये काम नहीं कर रहा है तो उसके लिए आप अपने iPhone में जाकर सेटिंग्स में और उसके बाद फिर जनरल में चले जाइए और यहाँ से फिर Airplay एंड हैंड ऑफ को सिलेक्ट कर लीजिए। और यहाँ पे आप देखिए कि आपका जो हैंड ऑफ है वो इनेबल है या नहीं है। अगर ये डिसेबल है तो इसको इनेबल कर दीजिए और यहाँ पे ऑटोमेटिकली Airplay टू टीवी जो है इसको ऑटोमेटिक सिलेक्ट कर लीजिए। और इसके साथ ही साथ आप अपने Mac में भी ये चीज चेक कर सकते हैं। आपको सिस्टम प्रेफरेंसेस या सेटिंग्स में चले जाना है और सर्च करना है यहाँ पे Airplay. Airplay सर्च करने के बाद Airplay रिसीवर वाला ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जो Airplay रिसीवर है इसको ऑन कर देना है अगर आपके केस में ये डिसेबल है तो। इन सब सेटिंग्स को इनेबल करके आप अपने iPhone की स्क्रीन को आसानी से मिरर कर सकते हैं अपने Mac पर। लेकिन आपने इन सेटिंग्स को भी इनेबल कर लिया है और साथ ही साथ सारे स्टेप्स को भी अच्छी तरीके से फॉलो किया, लेकिन फिर भी आप अपने iPhone की स्क्रीन को मिरर नहीं कर पा रहे हैं, तो हो सकता है कि आपका जो डिवाइस है वो सपोर्टेड नहीं है Airplay फीचर के लिए। तो ऐसे में हमारा जो दूसरा मेथड है वो आपके लिए काफी हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि इसमें ऑलमोस्ट सारे डिवाइसेस सपोर्टेड हैं। दूसरा मेथड के लिए हमें अपने iPhone को कनेक्ट करना होगा एक केबल से अपने Mac में। तो चलिए हम इसको कनेक्ट करते हैं। कनेक्ट करने के बाद आपको अपने Mac में सर्च करना है क्विक टाइम प्लेयर को और उसके बाद इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद फाइल में चले जाना है और फाइल में जाने के बाद यहाँ से न्यू मूवी रिकॉर्डिंग को सिलेक्ट कर लेना है। ये सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ रिकॉर्डिंग का एक बटन दिखेगा, उसके बगल में एक ड्रॉप डाउन एरो जैसा दिखेगा, आपको उसको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ ऑप्शंस जो भी अवेलेबल हैं उससे आपको कैमरे कैमरा में जो फेस टाइम है उसके जगह पे आपको अपना iPhone सेलेक्ट कर लेना है। आप जैसे ही अपना iPhone सेलेक्ट करेंगे आपका जो iPhone का स्क्रीन है वो मिरर होना शुरू हो जाएगा आपके Mac में। आप जैसे ही इसका इस्तेमाल करेंगे अपने iPhone में, आप देख रहे होंगे कि जो भी चेंजेस आप करेंगे आपका यहाँ पे मिरर होगा, वो भी इंस्टेंटली, क्योंकि ये वायर से कनेक्टेड है। तो जैसा पहला मेथड था उसी हिसाब से आप इसमें लैंडस्केप मोड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप जैसे ही चेंज करेंगे आपका जो ये स्क्रीन है वो लैंडस्केप मोड में चेंज हो जाएगा, जो भी आप मिरर कर रहे थे।
आप वीडियो कंटेंट वगैरह भी इसमें प्ले कर सकते हैं। अगर आप अपने iPhone के स्क्रीन को रिकॉर्ड भी करना चाहते हैं तो आप यहाँ रिकॉर्ड बटन पे क्लिक करके आप अपने iPhone के स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हैं। और उसके बाद जब आपका मिरर किया हुआ हो जाए या फिर आप रिकॉर्डिंग जब आपका कंप्लीट हो जाए, आप सिंपली इसको कट कर दीजिए और उसके बाद आपका जो वीडियो है iPhone का जो स्क्रीन अभी आपने रिकॉर्ड किया था वो भी सेव हो जाएगा और साथ ही साथ आपके iPhone का स्क्रीन आपके Mac पे मिरर हो जाएगा। लेकिन ये इंश्योर आप कर ले कि आप यहाँ सेव बटन पे क्लिक करके अपने इस वीडियो को सेव कर ले ताकि आपका जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग है iPhone का वो सेव हो जाए। लेकिन हमें मिरर करना था तो मिरर हम आसानी से ऐसे ही कर सकते हैं बिना सेव किए हुए भी। लेकिन मैंने आपको एक बोनस टिप के तौर पे बता दिया कि अगर आप अपने iPhone के स्क्रीन को रिकॉर्ड करना चाहते हैं और सेव करना चाहते हैं तो वो भी आप ऐसे आसानी से कर सकते हैं। तो इस प्रकार आप अपने iPhone की स्क्रीन को मिरर कर सकते हैं अपने Mac पे। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक करें, कॉमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और साथ ही साथ AbhiTechy को सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि आपको ऐसे ही मजेदार टिप्स और ट्रिक्स वाले वीडियोस हमेशा मिलते रहें।